संता जंगल में जा रहा था, तभी एक सांप ने पैर पर काट लिया। संता को गुस्सा आया और पैर आगे करके बोला, ले काट ले जितना काटना है, काट ले और काट। सांप ने फिर तीन चार बार काटा और थक कर बोला तो इंसान है या भूत? संता बोला, मैं इंसान तो हूँ, पर मेरा पैर नकली है। वो तो लड़कों का बस नहीं चलता, वरना रोती महिलाओं की फ़ोटो पर भी लिख देते, नाइस आँसू, वंडरफुल टपकती नाक, उफ, क्या रोती हैं आप। इंग्लिश की कमज़ोरी के कारण रह गए, वरना हम भी आज किसी की बाहों में होते। वो क्यूट क्यूट लिखती रही और हम कुत्ते कुत्ते समझते रहे। पत्नी को बच्चे के रोने पर इतना गुस्सा नहीं आता जितना आराम से सोते हुए पति को देख कर आता है। बारिश होने पर सबसे ज़्यादा खुशी घर के खिड़की दरवाजों को होती है। खुशी के मारे फूल जाते हैं। मैं रोज दोपहर को तीन घंटे आराम करता हूँ। दोस्त, ओ तो तुम दोपहर में सो जाते हो? नहीं, मेरी वाइफ सो जाती है। पप्पू डॉक्टर से, आपने नर्स बहुत चंगी रखी है, उसके हाथ लगाते ही मैं ठीक हो गया। डॉक्टर, मैं जानता हूँ, थप्पड़ की आवाज़ बाहर तक आई थी। एक दिन टीचर ने एक बच्चे से पूछा, स्कूल क्या है? बच्चे ने बहुत ही शानदार जवाब दिया, स्कूल वह जगह है जहाँ पर हमारे पापा को लूटा और हमें कूटा जाता है। टीचर बच्चे से, तेरी कॉपी और पेन कहाँ है? बच्चा, मैडम जब से आपको देखा है, क्या कॉपी क्या पेन, तेरे मस्त मस्त दो नैन, मेरे दिल का ले गए चैन, खो गई कॉपी गुम गया पेन, फिर क्या बच्चे का स्कूल आना हो गया बैन। एक डॉक्टर की पत्नी का ऑपरेशन था। डॉक्टर ने खुद ही ऑपरेशन करने का फैसला किया। उसने दो महिला डॉक्टरों को सहयोग के लिए बुला लिया। साथ में दो नर्सें भी थी। डॉक्टर ने बेहोशी की दवा दी, लेकिन उसकी पत्नी बेहोश नहीं हुई। फिर डॉक्टर ने बेहोशी का इंजेक्शन लगाया, फिर भी उसकी पत्नी को कोई असर नहीं हुआ। तब डॉक्टर ने तेज क्लोरोफॉर्म सुंघाने का फैसला किया। तो डॉक्टर की पत्नी बोली, तुम कुछ भी कर लो, जब तक तुम्हारे साथ ये चुड़ैलें रहेंगी मैं बेहोश होने वाली नहीं हूँ। टीचर स्टूडेंट से, सेमेस्टर सिस्टम से क्या फ़ायदा है बताओ। स्टूडेंट, फ़ायदा तो पता नहीं, पर बेइज्जती साल में दो बार हो जाती है।
टीचर, टीटू बताओ, अकबर ने कब तक शासन किया था? टीटू, सर जी पेज नंबर इकसठ से लेके पेज नंबर उनहत्तर तक। नेपाली नौकर, सुबह सुबह, ओ साहब जी, मोटर खराब हो गई। साहब जी बड़ा परेशान, अब क्या करूं, नहाऊंगा कैसे? कमबख्त इस मोटर को भी सुबह सुबह ही खराब होना था। नौकर, क्या करूं साहब जी, फेंक दूं क्या साहब जी? साहब जी, पागल है क्या, करवाता हूं शाम तक ठीक। नौकर, ठीक है साहब जी, तो फिर आज आलू में मोटर की जगह गोभी डाल देता हूँ साहब जी। एक मेंढक ज्योतिष के पास गया और अपना भविष्य पूछा। ज्योतिष, एक लड़की मिलेगी और तेरा दिल ले लेगी। मेंढक खुशी से उछलते हुए, कहाँ मिलेगी गुरुजी? ज्योतिष, बायोलॉजी लैब में। टपलू के घर उसका विदेशी दोस्त आया और दरवाजे पर नींबू मिर्ची लटके देख चकराया और पूछा, व्हाट इज दिस? टपलू, ये एंटीवायरस है, मेड इन इंडिया। मरीज डॉक्टर से, ऑपरेशन सही से करिएगा। डॉक्टर, ऐसा क्यों कह रहे हो? मरीज, क्योंकि सर्जन और विसर्जन में थोड़ा सा ही फर्क है। यदि ऑपरेशन सही हो गया तो आप सर्जन, और यदि आपका हाथ थोड़ा इधर उधर हुआ तो मेरा विसर्जन। एक लड़की ज्योतिष के पास गई और ज्योतिष से पूछा, बाबा मेरे दो प्रेमी हैं, मेरी शादी किससे होगी, कौन होगा वो किस्मत वाला? ज्योतिषी, एक से तो तेरी शादी होगी और किस्मत वाला कहलाएगा दूसरे वाला। हस्बैंड, जिंदगी में एक बात देखी। वाइफ, क्या? हस्बैंड, मूर्ख आदमियों को पत्नियां बहुत सुंदर मिलती हैं। वाइफ, तुम्हें तो मेरी तारीफ करने का बहाना चाहिए। चौधरी साहब अपने लड़के के लिए लड़की देखने गए। लड़की बहुत काली थी, उन्हें पसंद नहीं आई। लड़की का पिता, चौधरी जी रिश्ता कर लो, दहेज में कार दूंगा। चौधरी, आपका पीछा तो कार से छूट जाएगा, अगर ये काला जामुन हमारे परिवार में आ गया तो हमारी अगली पीढ़ी को तो प्लेन देना पड़ेगा। आज बाइक से गिर गया, खरोंच तक नहीं आई। पता नहीं कौन कौन मेरे लिए करवा चौथ का व्रत रख रही है।
अंग्रेजी के साइड इफेक्ट। रेलवे स्टेशन पर एक यात्री ने कूली से पूछा, भाई साहब, पूछताछ कार्यालय कहाँ है? कूली ने जवाब दिया, मुझे नहीं पता, आगे जाकर लेफ्ट साइड में इंक्वायरी ऑफिस है, वहां पता करो। डॉक्टर, अगर तुम लड़कियों का पीछा नहीं छोड़ोगे तो तुम जल्दी ही मर जाओगे। लड़का, लड़कियों का पीछा करने से कोई कैसे मर सकता है? डॉक्टर, मर सकता है, क्योंकि जिनका तुम पीछा करते हो ना, उनमें से एक मेरी लड़की है। दामाद महीने भर से ससुराल में था। सास कहती है, दामाद जी आप अपने घर वापस कब जा रहे हो? दामाद, क्यों? सास, बहुत दिन हो गए आपको यहाँ आए हुए। दामाद, आपकी बेटी तो कई महीनों तक मेरे यहाँ रहती है। सास, उसकी तो वहां शादी हुई है ना। दामाद, और मैं क्या यहाँ अपहरण करके लाया गया हूँ? लड़की वाले, लड़का शराब पीता है? लड़के वाले, जी बिल्कुल पीता है और रोज पीता है। लड़की वाले, इसका मतलब अच्छा खासा कमाता है, हमारी तरफ से रिश्ता पक्का, रिश्ता वहीं सोच नहीं। ग्राहक सब्जी वाले से, नींबू कैसे दिए? सब्जी वाला, नींबू दस रुपए का एक है। ग्राहक, रुको मैं घर से सलाद की प्लेट लेकर आता हूँ, उसमें एक रुपए का निचोड़ देना। एक महिला मॉल में बिस्कुट चुराते हुए पकड़ी गई। जज ने कहा, तुमने जो बिस्कुट का पैकेट चुराया है उसमें दस बिस्किट हैं, इसलिए तुम्हें दस दिन की जेल की सजा सुनाई जाती है। तभी पति पीछे से चिल्लाया, जज साहब इसने साबूदाने का पैकेट भी चुराया है। लड़की, मैं केवल उससे शादी करूंगी जिसका काम धंधा ऊंचा हो। लड़का, मुझसे कर लो। लड़की, तुम क्या करते हो? लड़का, मैं पहाड़ों पर बकरियां चराता हूँ। पत्नी, कौन थी वो? पति, कॉलेज की पुरानी फ्रेंड थी। पत्नी, धीरे से क्या कह कर गई वो तुमसे? पति, कुछ नहीं, बस इतना ही कि मुझसे शादी करते तो तुम्हें ये थैला नहीं उठाने देती। पत्नी, चुड़ैल कहीं की, इधर लाओ वो थैला।
सोचा था चार शादियां करूंगा, अगर दो लड़ेंगी तो दो तो प्यार करेंगी, लेकिन कल रात को सपना देखा कि दो ने पकड़ा हुआ है और दो पीट रही थी। झपलू आधा किलो जलेबी खाने के बाद बिना पैसे दिए जाने लगा। दुकानदार, ओ भाई पैसे। झपलू, पैसे तो नहीं है। दुकानदार ने झपलू की कुटाई कर दी। झपलू मार खाने के बाद उठकर कपड़े झाड़ते हुए बोला, भैया इसी भाव में एक किलो और दे दो। डॉक्टर मरीज से, अगर जीना चाहते हो तो अब शराब बिल्कुल मत पीना। मरीज, नहीं पीता हूँ डॉक्टर साहब, वो तो कोई ज़्यादा ही मनवार करे तो थोड़ी बहुत पी लेता हूँ। डॉक्टर, ये आपके साथ कौन है? मरीज, ये मनवार करने के लिए आदमी रखा है। डॉक्टर सदमे में है। लड़की डॉक्टर से, मेरे चेहरे पर जलन हो रही है। डॉक्टर, आपके चेहरे का एक्सरे लेना पड़ेगा। लड़की, एक्सरे में क्या होता है? डॉक्टर, चेहरे की फोटो खींची जाती है। लड़की, दस मिनट रुको, मैं मेकअप कर लूं। डॉक्टर बेहोश। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.